आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे बर्न मैनेजमेंट। एक्चुअल में बर्न के पेशेंट में क्या ट्रीटमेंट, क्या मैनेजमेंट दिया जाता है, सारा कुछ बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में समझेंगे। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव है, सो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो में। सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं बर्न मैनेजमेंट के अंदर First Aid की, कि भाई बर्न पेशेंट में First Aid के अंदर क्या ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाता है। First Aid का मतलब होता है प्राइमरी ट्रीटमेंट। ओके गाइस, यहाँ पर जो फर्स्ट है वो है first aid for minor burn या फिर फर्स्ट डिग्री बर्न। इसके अंदर जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि जो पेशेंट है जिस जगह पर उसको बर्न हुआ है वहाँ पर अगर स्किन ब्रेक नहीं हुई है तब उस कंडीशन में जिस जगह पर बर्न हुआ है वहाँ पर कोल्ड वाटर से फाइव मिनट तक की बात करवाते हैं। ओके, अगर जो बर्न इंजरी है वो कोल्ड इन्वायरमेंट में हुई है तब उस कंडीशन में बर्न जगह पर वाटर अप्लाई नहीं करते हैं। ओके नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर जो पॉइंट है वो है कि जिस जगह पर बर्न हुआ है वहाँ पर after bathing clean cloth clean cloth से उस बर्न एरिया को कवर कर देना है, या फिर कोई अगर स्ट्राइल नॉन एडहेसिव बैंडेज है तो उससे बर्न एरिया को कवर कर देना है। ओके नेक्स्ट गाइज, यहाँ पर बर्न के कंडीशन में एक्सट्रीमली पेन होता है, क्योंकि जो बर्न होता है ये एक्सट्रीमली पेनफुल होता है, तो इस कंडीशन में पेशेंट को थोड़ा सा शांत रखने की कोशिश करें। ओके नेक्स्ट गाइज, यहाँ पर जो पॉइंट है वो है कि इसमें पेन को कम करने के लिए कुछ over the counter medication patient को प्रोवाइड की जाती है, जैसे कि एसिटामिनोफेन है, आइबुप्रोफेन है और एस्पिरिन है एस्पिरिन है। ये जो non steroidal anti inflammatory drugs होती हैं ये ओवर द काउंटर होती हैं, जो पेन को कम करती हैं, पेन के साथ साथ स्वेलिंग और इन्फ्लामेशन को भी कम करती हैं। ओके नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर जिस जगह पर बर्न हुआ है वहाँ पर फ्रिक्शन और प्रेशर को भी प्रोटेक्ट करना है। ओके नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर कई बार माइनर बर्न माइनर बर्न के केस में जो पेशेंट होता है वो विदाउट ट्रीटमेंट रिकवर हो जाता है। नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर हम बात करते हैं first aid for severe burn या फिर सेकेंड या थर्ड डिग्री बर्न। अगर जो बर्न पेशेंट है उसमें सीवियर कंडीशन है, सेकेंड या थर्ड डिग्री बर्न हुआ है, तब उस कंडीशन में क्या First Aid दिया जाता है। उसमें जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि जो पेशेंट है उसमें जो बर्न क्लोथ्स हैं वो अगर ईजिली रिमूव हो जा रहे हैं तो ईजिली इसको रिमूव कर देना है। अगर बर्न जो बर्न क्लोथ्स हैं वो अगर रिमूव नहीं हो रहे हैं तो उनको रिमूव नहीं करना है। इसके साथ साथ यहाँ पर ये कंफर्म करना है कि जो पर्सन है वो सोर्स ऑफ बर्न से अलग है कि नहीं, उसका जो सोर्स ऑफ Burn है वहाँ से कांटेक्ट ख़त्म हुआ कि नहीं, ये चीज़ जो है कंफर्म करना है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो पेशेंट है, जो क्लाइंट है, उसमें ये कंफर्म करना है कि ब्रीथिंग कर रहा है कि नहीं। अगर ब्रीथिंग नहीं हो रही है, एयरवे ब्लॉक हो गया है, तब उस कंडीशन में सीपीआर स्टार्ट कर देना है। ओके नेक्स्ट गाइस यहाँ पर अगर पेशेंट ब्रीथिंग कर रहा है तब उस कंडीशन में जो Burn एरिया होता है उसको स्ट्राइल नॉन एडेसिव बैंडेज से कवर करना है या फिर किसी क्लीन क्लोथ से उस Burn एरिया को कवर करना है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो अगला पॉइंट है वो है कि जो Burn एरिया है वहाँ पर कोई भी ऑइंटमेंट अप्लाई ना करें। इसके साथ साथ यहाँ पर जो Burn एरिया है वहाँ पर अगर कोई ब्लिस्टर्स हैं तब उनको, उनको जो है ब्लिस्टर्स को हटाने की कोशिश ना करें। ओके नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो Burn एरिया है उसको फ्रिक्शन और प्रेशर से प्रिवेंट करें, प्रोटेक्ट करें। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर पेशेंट को शॉक से प्रिवेंट करें। इसके साथ साथ पेशेंट में जो वाइटल साइंस हैं उनको कंटिन्यू मॉनिटर करें, जैसे कि ब्लड प्रेशर है, ब्रीथिंग है, पल्स रेट है, जो भी वाइटल साइंस है इनको कंटिन्यू मॉनिटर करते रहना है सीवियर Burn के कंडीशन में। नेक्स्ट यहाँ पर हम बात करते हैं Do Not की कि भाई Burn पेशेंट में क्या नहीं करना है, क्या नहीं किया जाता है। सबसे यहाँ जो फर्स्ट पॉइंट है वो है कि जो Burn पेशेंट होते हैं, जो Burn एरिया होता है वहाँ पर कोई भी ऑइंटमेंट, कोई भी आइस मेडिकेशन, कोई भी ऑयल स्प्रे या फिर कोई भी एडहेसिव बैंडेज, जो भी होम रेमेडीज़ हैं इनको अप्लाई नहीं करना है, क्योंकि ये जो सारी चीज़ें हैं ये वुंड के हीलिंग में इंटरफेयर करती हैं। ओके नेक्स्ट गाइज यहाँ पर जो अगला पॉइंट है वो है कि जो Burn एरिया होता है उसको क्लीन रखना है, साफ़ रखना है, उसमें किसी भी टाइप का कंटामिनेशन नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर कंटामिनेशन होगा तो वहाँ पर इन्फेक्शन होने का रिस्क बढ़ जाता है, इन्फेक्शन हो जाएगा, जिसके कारण जो वुंड है वो उसमें इंटरफेयर होगा। ओके नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो अगला पॉइंट है, जो Burn एरिया होते हैं वहाँ पर कभी-कभी ब्लिस्टर्स बन जाते हैं, वो जो ब्लिस्टर्स हैं उनको ब्रेक नहीं करना है, उसमें किसी भी टाइप का डिस्टर्बेंस नहीं करना है। इसके साथ साथ जो Burn एरिया की स्किन होती है वहाँ पर कोई भी डिस्टर्ब नहीं करना है। ओके नेक्स्ट गाइस यहाँ पर Burn के पेशेंट में कोई भी कोल्ड कंप्रेशन अप्लाई ना करें। इसके साथ साथ जो Burn पेशेंट है वो अगर लेटा हुआ है तो उसमें पिलो का यूज ना करें। ओके सो गाइस इन चीज़ों का जो है Burn पेशेंट में ध्यान रखना होता है जो नहीं की जाती हैं। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर हम बात करते हैं Immediate Management of Burn कि भाई Burn के पेशेंट में इमीडिएटली क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। सो गाइस यहाँ पर Burn के पेशेंट में तीन टाइप का इमीडिएटली मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। जो फर्स्ट है वो है Airway Management, और जो सेकंड है वो है Hyperbaric Oxygen Therapy, और जो थर्ड है वो है Fluid Management. तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करते हैं Airway Management की। भाई एयरवे में क्या मैनेजमेंट प्रोवाइड किया जाता है। गाइस यहाँ पर कोई ऐसा पेशेंट है जिसका फेस बर्न हुआ है या फिर नेक रीजन में बर्न हुआ है या फिर पर्सन जो है कोई फ्लेम इनहेल किया है, तब उस कंडीशन में पेशेंट में पेशेंट को क्लोजली ऑब्जर्व करना होता है। उसमें ये देखते हैं कोई लेरिंजियल एडिमा तो नहीं है, लेरिंजियल एडिमा को हम असेस करते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर एयरवे को ऑब्जर्व करते हैं, एयरवे को असेस करते हैं, देखते हैं कि जो पेशेंट है उसका जो एयरवे है वो ब्लॉक तो नहीं है। ओके नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर अगर माइनर पल्मोनरी इंजरी हुई है तब उस कंडीशन में जो पेशेंट होता है उससे हम बोलते हैं कि कफिंग करो। अगर जो कफिंग करता है तब जो अंदर जो म्यूकस होता है, जो सिक्रीशंस होते हैं वो बाहर आते हैं, ठीक है। अगर जो पेशेंट है वो कफिंग नहीं कर पा रहा है तब उस कंडीशन में यहाँ पर ब्रोंकियल सक्शनिंग की जाती है। सक्शनिंग के थ्रू म्यूकस को, सिक्रीशंस को बाहर निकाला जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर ब्रोंकियो डायलेटेड ड्रग्स का भी यूज़ किया जाता है। जो ब्रोंकियो डायलेटेड ड्रग्स होते हैं ये ब्रोंकाई को डायलेट कर देते हैं, जिससे जो एयरवे है वो थोड़ा सा वाइड हो जाता है और थोड़ा सा ब्रीथिंग में हेल्प मिलती है। नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर ब्रोंकियो डायलेटर के साथ साथ यहाँ पर म्यूकोलाइटिक एजेंट्स भी दिए जाते हैं। जो म्यूकोलाइटिक एजेंट्स होते हैं ये म्यूकस को थिन कर देते हैं। जब म्यूकस थिन हो जाता है तो जो म्यूकस है वो ईजिली एक्सपेल आउट हो जाता है, जिससे ब्रीथिंग में इम्प्रूवमेंट होता है। ओके नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर कभी-कभी सीवियर कंडीशन में इंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन किया जाता है। इंडोट्रेकियल इंक्यूबेशन में क्या होता है कि जो गले के पास ट्रेकिया होती है वहाँ पर स्मॉल इंसीजन दिया जाता है। उस स्मॉल इंसीजन में इंडोट्रेकियल ट्यूब को इंसर्ट करके मैकेनिकल वेंटिलेशन से कनेक्ट कर दिया जाता है। नेक्स्ट गाइस, यहाँ पर जो ट्रीटमेंट है, जो मैनेजमेंट है वो है Hyperbaric Oxygen Therapy. गाइस यहाँ पर जो Hyperbaric Oxygen Therapy है ये एक नॉन इन्वेजिव मेडिकल ट्रीटमेंट है, ओके, जो कि बर्न पेशेंट को दिया जाता है। गाइस यहाँ पर Hyperbaric Oxygen Therapy की एक डिवाइस होती है जिसमें प्रेशर चेम्बर होता है। जो प्रेशर चेम्बर होता है इसके अंदर ऑक्सीजन फील्ड होती है, जैसा कि यहाँ पर आप इमेज में देख सकते हो। गाइस यहाँ पर जो प्रेशर चेम्बर होता है इसके अंदर 100% प्योर ऑक्सीजन फील्ड होती है। ओके गाइस यहाँ पर इस चेम्बर का जो प्रेशर होता है ये नॉर्मल एटमॉस्फेयर से इसके अंदर का प्रेशर ज़्यादा होता है। ओके गाइस यहाँ पर ये जो Hyperbaric Oxygen Therapy होती है इसमें पेशेंट को 100% प्योर ऑक्सीजन डिलीवर की जाती है। ये एक पेनलेस प्रोसीजर होता है। इसके साथ साथ यहाँ पर पेशेंट को इस डिवाइस के साथ ट्रेंड कर दिया जाता है और वो इस डिवाइस को घर पर भी यूज़ कर सकता है। गाइस यहाँ पर Hyperbaric Oxygen Therapy ऐसे पेशेंट्स को प्रोवाइड की जाती है जिनमें सोर हो गया है या फिर गैंग्रीन डेवलप हो गया है या फिर कोई डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, ओस्टियोमाइलाइटिस के पेशेंट हैं या फिर सीवियर एनीमिया है बर्न के पेशेंट में, तो इस कंडीशन में Hyperbaric Oxygen Therapy provide की जाती है। नेक्स्ट गाइस यहाँ पर जो थर्ड मैनेजमेंट है वो है fluid management. After airway establish, airway को इस्टेब्लिश करने के बाद Fluid Management स्टार्ट कर दिया जाता है। गाइस यहाँ पर बर्न के पेशेंट में फ्लूइड का मैनेजमेंट बहुत ही इम्पॉर्टेंट होता है क्योंकि बर्न के पेशेंट में फ्लूइड बहुत ज़्यादा अमाउंट में लॉस होता है, इसलिए बॉडी फ्लूइड को मेंटेन करना बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है। ओके गाइस यहाँ पर बर्न के पेशेंट में सबसे ज़्यादा जो है प्लाज्मा लॉस होता है क्योंकि जो बर्न का पेशेंट होता है वहाँ पर प्लाज्मा जल जाता है। गाइस यहाँ पर बर्न के पेशेंट में इलेक्ट्रोलाइट्स का मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इसके साथ साथ यहाँ पर बर्न के पेशेंट में शॉक को प्रिवेंट करना वेरी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि शॉक के कंडीशन में क्या होता है कि जब हमारे बॉडी में फ्लूइड की कमी हो जाती है, बर्न के पेशेंट में जब फ्लूइड की कमी हो जाती है तो हाइपोवोलेमिक शॉक में पेशेंट चला जाता है। जब हाइपोवोलेमिक शॉक होता है तो उसमें ब्लड प्रेशर डिक्रीज़ हो जाता है, जो हार्ट की सप्लाई है वो कम हो जाती है, जिसके कारण हमारे बॉडी को जो है प्रॉपर अमाउंट में ब्लड नहीं मिल पाता है और पेशेंट की डेथ हो जाती है। तो यहाँ पर हाइपोवोलेमिक शॉक को प्रिवेंट करना मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। गाइस यहाँ पर फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी दी जाती है। गाइस यहाँ पर फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी के अंदर कई सारे टाइप्स के फ्लूइड एडमिनिस्टर किए जाते हैं, जैसे कि यहाँ पर नॉर्मल सलाइन जिसको सोडियम क्लोराइड बोलते हैं, और यहाँ पर रिंगर लैक्टेट पेशेंट को दिया जाता है, डेक्सट्रान दिया जाता है। इसके साथ साथ यहाँ पर डिस्टल वाटर जैसे फ्लूइड एडमिनिस्टर किए जाते हैं। गाइस यहाँ पर बर्न के पेशेंट में जो फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी होती है ये 48 आवर के ड्यूरिंग में दिया जाता है। गाइस यहाँ पर फ्लूइड रिप्लेसमेंट थेरेपी के थ्रू जो सर्कुलेटरी ब्लड वॉल्यूम होता है इसको मेंटेन किया जाता है। ओके नेक्स्ट गाइस यहाँ पर लास्ट में बात करते हैं वुंड केयर की। गाइस बर्न के पेशेंट में वुंड केयर करना बहुत ही नेसेसरी होता है। गाइस यहाँ पर जो वुंड होता है उसको इन्फेक्शन से प्रिवेंट करना है। गाइस यहाँ पर जो वुंड है उसको क्लीन करना है और जो भी डेड टिश्यूज़ होते हैं, जो भी डेब्रीज होती हैं उनको रिमूव करना है और उस पर जो है एंटी माइक्रोबियल टॉपिकल एजेंट्स आते हैं उनको अप्लाई करना है और एंटीबायोटिक्स जो हैं प्रिस्क्राइब की जाती हैं डॉक्टर के द्वारा, उसको इनटेक किया जाता है। तो यहाँ पर वुंड केयर में इन्फेक्शन को प्रोटेक्ट करना, इन्फेक्शन से प्रिवेंट होना बहुत ही ज़रूरी होता है। ओके सो गाइज ये था बर्न मैनेजमेंट। आई होप आप लोग सारी चीज़ समझ गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ हमारे यूट्यूब चैनल पर मिलती रहती हैं। Thank you.